मेरा नाम नेहा है और मैं अभी टीचिंग कोर्स कर रही हूँ। मैंने प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक बनने के लिए परीक्षा भी दी है। हमारे घर में कुल चार लोग रहते हैं, मैं, मेरा भाई और हमारे माता-पिता। मेरी उम्र अभी 24 साल है और मैं अपने शरीर को भी मेंटेन रखती हूँ। रोज सुबह योग भी करती हूँ ताकि फिट रह सकूँ। मेरे भाई की उम्र 21 साल है और हम दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हैं। हम दोनों एक दूसरे से अपनी बातें भी साझा करते हैं। एक दिन मैं अपने भाई अर्जुन से कुछ गुप्त बातें कर रही थी। मैंने उससे पूछा, अर्जुन क्या तुम्हें कोई पसंद है? अर्जुन बोला, नहीं दीदी, अभी तक ऐसी कोई नहीं मिली। अगर कोई आपके जैसी मिली तो सोचूंगा। इतने में ही माँ आ गई और अर्जुन को किसी काम से बाहर ले गई। मेरे भाई के मुंह से आप जैसी सुनकर मैं तो हैरान रह गई थी। बस उसके बारे में ही सोचती रह गई। अर्जुन की बात सुनकर मैं थोड़ी असहज हो गई थी, लेकिन फिर मैंने सोचा कि वह मजाक कर रहा होगा। मैंने इस बारे में ज्यादा ध्यान नहीं दिया और अपनी पढ़ाई में लग गई। लेकिन उस दिन के बाद से अर्जुन का व्यवहार थोड़ा बदला हुआ लगने लगा। वह पहले से ज्यादा मेरी बातों का ध्यान रखने लगा और हर छोटी बड़ी चीज में मेरी मदद करने की कोशिश करने लगा। एक दिन जब मैं कॉलेज से घर लौटी तो देखा कि अर्जुन मेरे लिए चाय बना रहा था। मैंने हंसते हुए पूछा, क्या बात है अर्जुन, आज इतना ध्यान क्यों दे रहे हो? अर्जुन ने मुस्कुराते हुए कहा, कुछ नहीं दीदी, बस आपकी मदद करना चाहता हूँ। आप हमेशा मेरा ध्यान रखती हो तो अब मेरी बारी है। यह सुनकर मेरा दिल पिघल गया। मुझे एहसास हुआ कि अर्जुन सिर्फ मेरा भाई नहीं है, बल्कि मेरा सबसे अच्छा दोस्त भी है, जिस पर मैं हमेशा भरोसा कर सकती हूँ। हम दोनों का रिश्ता पहले से भी गहरा हो गया था। एक दिन हम दोनों छत पर बैठे थे और बातें कर रहे थे। अर्जुन ने अचानक से गंभीर होकर कहा, नेहा दीदी, क्या आप कभी सोचती हैं कि हम कितने खुशकिस्मत हैं कि हमारे बीच इतना अच्छा रिश्ता है? मैंने उसकी ओर देखा और कहा, हाँ अर्जुन, मुझे सच में लगता है कि भाई बहन के रिश्ते में दोस्ती होना सबसे खूबसूरत बात है। हम एक दूसरे को समझते हैं और सपोर्ट करते हैं और यही सबसे बड़ी बात है। उसके बाद हम दोनों ने एक दूसरे से वादा किया कि चाहे जो भी हो, हम हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे और अपने इस खास रिश्ते को बनाए रखेंगे। समय बीतता गया और हम दोनों अपने अपने काम और जिम्मेदारियों में व्यस्त हो गए। मेरी बीटीसी की पढ़ाई भी पूरी होने वाली थी और मैं प्राइमरी स्कूल में शिक्षक बनने के अपने सपने के करीब थी। वहीं अर्जुन ने अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई शुरू कर दी थी।
घर में हम दोनों के भविष्य को लेकर चर्चाएं होने लगी। माँ पापा भी खुश थे कि हम दोनों अपनी जिंदगी में आगे बढ़ रहे हैं। एक दिन अचानक अर्जुन मेरे पास आया और बोला, दीदी क्या आपसे कुछ बात कर सकता हूँ? मैंने उसे बैठने का इशारा किया और कहा, हाँ क्यों नहीं, क्या हुआ? अर्जुन ने थोड़ी झिझक के साथ कहा, दीदी मुझे लगता है कि अब समय आ गया है कि मैं भी किसी के बारे में सोचूं। कॉलेज में एक लड़की है साक्षी, और मुझे लगता है कि मुझे उससे प्यार हो गया है। यह सुनकर मैं चौंक गई, लेकिन साथ ही खुश भी हुई कि अर्जुन ने मुझसे अपने दिल की बात साझा की। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, अर्जुन ये तो बहुत अच्छी बात है, क्या उसने तुम्हारे बारे में कुछ कहा है? अर्जुन ने हल्की सी मुस्कान के साथ कहा, हम अच्छे दोस्त हैं, लेकिन मैंने उसे अभी तक अपने दिल की बात नहीं बताई है। मुझे नहीं पता कि वह क्या सोचेगी। मैंने उसे हौसला देते हुए कहा, तुम्हें अपनी भावनाओं को साफ साफ बताना चाहिए। अगर वह तुम्हारी दोस्त है तो वह तुम्हारी बात को समझेगी। चाहे जवाब जो भी हो, तुमने अपनी सच्चाई बताई होगी और यही सबसे बड़ी बात है। अर्जुन ने मेरी बात सुनी और कुछ दिनों बाद उसने साक्षी से अपने दिल की बात कह दी। साक्षी ने भी उसकी भावनाओं को समझा और दोनों ने एक दूसरे को और जानने का फैसला किया। अर्जुन की खुशियों में मैं भी शामिल थी। उसका चेहरा देखकर मुझे खुशी होती कि वह अपने जीवन में एक नया अध्याय शुरू कर रहा है। हमारी जिंदगी एक नए मोड़ पर आ गई थी, जहां हमारे रिश्ते में और भी ज्यादा गहराई और समझदारी आ गई थी। वहीं मेरी भी नौकरी की प्रक्रिया शुरू हो गई थी और जल्द ही मुझे एक प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक के रूप में नियुक्त कर लिया गया। जब मुझे यह खबर मिली तो अर्जुन ने सबसे पहले मुझे बधाई दी और कहा, दीदी आप हमेशा मेरी आदर्श रही हो और अब आपने एक और सपना पूरा कर लिया। मैं आप पर गर्व करता हूँ। उस पल मुझे एहसास हुआ कि हमारे भाई बहन के रिश्ते की सबसे खास बात यह थी कि हम दोनों ने एक दूसरे को हमेशा आगे बढ़ने और बेहतर बनने के लिए प्रेरित किया। हम दोनों के सपने पूरे हो रहे थे और हमारे बीच का रिश्ता दिन ब दिन मजबूत होता जा रहा था। अर्जुन और साक्षी की दोस्ती गहराती जा रही थी और मैं भी अपनी नौकरी में पूरी तरह से व्यस्त हो गई थी। प्राथमिक विद्यालय में बच्चों को पढ़ाने का अनुभव मेरे लिए नया और रोमांचक था। बच्चों के साथ समय बिताने से मुझे एक अलग तरह की खुशी और संतुष्टि मिलती थी।
धीरे धीरे मेरी पहचान एक अच्छी शिक्षिका के रूप में बनने लगी और मैंने अपने करियर में नई ऊंचाइयों को छूना शुरू किया। एक दिन जब मैं स्कूल से घर लौटी तो देखा कि घर में कुछ हलचल थी। माँ पापा और अर्जुन कुछ गंभीर बातें कर रहे थे। मैंने धीरे से पूछा, क्या हो रहा है? सब ठीक तो है? माँ ने मुस्कुराते हुए कहा, नेहा, अर्जुन और साक्षी अब अपनी दोस्ती को एक कदम आगे बढ़ाने के बारे में सोच रहे हैं। वे दोनों शादी के बारे में गंभीरता से विचार कर रहे हैं। यह सुनकर मैं खुशी से झूम उठी। मैंने अर्जुन की ओर देखा, वह थोड़ा शर्मा गया था। मैंने उसे गले लगाते हुए कहा, अर्जुन, यह तो बहुत बड़ी और अच्छी खबर है। मैं साक्षी से मिलना चाहूंगी। अर्जुन ने हंसते हुए कहा, दीदी, जल्द ही आपको साक्षी से मिलवाऊंगा। वह भी आपसे मिलने को उत्सुक है। कुछ दिनों बाद साक्षी और उसका परिवार हमारे घर आए। साक्षी एक प्यारी और समझदार लड़की थी और उसकी बातों से लगा कि वह अर्जुन के लिए एकदम सही साथी है। हमारी मुलाकात बहुत अच्छी रही और दोनों परिवारों ने शादी के लिए सहमति दे दी। अर्जुन और साक्षी की शादी की तैयारियां शुरू हो गई। घर में खुशियों का माहौल था और हर कोई इस खास मौके के लिए उत्साहित था। शादी का दिन भी आ गया। अर्जुन दूल्हे के रूप में बहुत ही खुश और आत्मविश्वास से भरा हुआ लग रहा था। साक्षी भी बहुत सुंदर लग रही थी और दोनों एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे लग रहे थे। जब अर्जुन की विदाई हो रही थी तो मैं उसे गले लगाकर थोड़ी भावुक हो गई। अर्जुन ने मेरी आंखों में आंसू देखे और हंसते हुए कहा, दीदी, आप तो हमेशा मुझे हिम्मत देती थी और आज खुद रो रही हो। मैंने उसे मुस्कुराते हुए कहा, ये खुशी के आंसू हैं अर्जुन। तुमने अपने जीवन में जो भी किया मैं हमेशा तुम पर गर्व करती हूँ और आज तुम एक नई जिंदगी की शुरुआत कर रहे हो। अर्जुन ने मुझे गले लगाते हुए कहा, दीदी, चाहे जो भी हो, आप हमेशा मेरे साथ रही हैं और हमेशा रहेंगी। मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। शादी के बाद अर्जुन और साक्षी अपनी नई जिंदगी में व्यस्त हो गए और मैं भी अपनी नौकरी और परिवार में। लेकिन हमारे बीच का रिश्ता कभी नहीं बदला। हम दोनों ने जो वादा किया था वह आज भी कायम था। हम एक दूसरे के सबसे अच्छे दोस्त थे और हमेशा रहेंगे। समय बीतता गया और हम सभी ने अपने अपने रास्तों पर चलते हुए जीवन में बहुत कुछ सीखा और हासिल किया। पर एक बात जो हमेशा रही वो था हमारा भाई बहन का मजबूत और प्यार भरा रिश्ता जो हर मोड़ पर और भी गहरा होता गया। समय गुजरता गया और अर्जुन और साक्षी अपने जीवन में खुशी खुशी आगे बढ़ रहे थे।
दोनों ने अपने अपने करियर में भी अच्छा प्रदर्शन किया। अर्जुन की नौकरी में प्रमोशन हो गया था और साक्षी भी अपने क्षेत्र में सफल हो रही थी। उनकी शादी को कुछ साल हो चुके थे और परिवार में अब सब उनकी नन्ही खुशखबरी का इंतजार कर रहे थे। फिर एक दिन साक्षी ने खबर दी कि वह गर्भवती है। यह सुनकर पूरे परिवार में जैसे खुशियों का सैलाब आ गया। अर्जुन तो खुशी के मारे पागल हो रहा था और मैंने उसे चिढ़ाते हुए कहा, अब देखना छोटे छोटे पापा के पीछे पीछे भागते हुए तुम कैसे दौड़ोगे। अर्जुन हंसते हुए बोला, दीदी आप सही कह रही हो, लेकिन मैं इस पल का बेसब्री से इंतजार कर रहा हूँ। समय बीतता गया और फिर वह दिन भी आ गया जब साक्षी ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया। पूरा परिवार उसकी पहली झलक पाने के लिए अस्पताल में इकट्ठा हो गया। जब मैंने उस नन्ही परी को अपनी गोद में उठाया तो मेरा दिल भर आया। अर्जुन और साक्षी के चेहरे पर गर्व और खुशी साफ झलक रही थी। अर्जुन ने अपनी बेटी का नाम आर्या रखा और हम सब उस नाम से बहुत खुश थे। आर्या के आने से परिवार में और भी खुशियां आ गईं। अब घर में उसकी किलकारियां गूंजती रहती थी। मैं जब भी उसे देखने जाती तो उसकी मासूमियत मुझे अपनी सारी थकान भूलने पर मजबूर कर देती। अर्जुन को एक जिम्मेदार पिता बनते देखना मेरे लिए गर्व की बात थी। एक दिन मैं अर्जुन के घर गई और देखा कि वह आर्या के साथ खेल रहा था। उसकी देखभाल में वह पूरी तरह से डूबा हुआ था। मैंने उसे देखकर कहा, अर्जुन तुम्हें देखकर लगता है कि तुम एक बेहतरीन पिता बन चुके हो। अर्जुन ने हंसते हुए जवाब दिया, दीदी मैंने आपसे ही तो सीखा है कि प्यार और समर्थन से सब कुछ आसान हो जाता है। आपने हमेशा मेरे लिए जो किया, अब वही मैं अपनी बेटी के लिए करना चाहता हूँ। अर्जुन की यह बात सुनकर मेरा दिल भर आया। मैंने महसूस किया कि वक्त के साथ हम सब कितने बदल गए थे, लेकिन हमारा आपसी प्यार और विश्वास हमेशा मजबूत रहा। आर्या धीरे धीरे बड़ी हो रही थी और अब वह पूरे घर की जान बन चुकी थी। माँ पापा भी उसकी देखभाल में मगन रहते थे और मैं भी जब समय मिलता तो उसके साथ खेलती। अर्जुन और साक्षी उसे सबसे अच्छे संस्कार देने में जुटे हुए थे और मैं यह देखकर बहुत खुश थी कि मेरी छोटी सी दुनिया इतनी प्यारी और खुशनुमा हो गई थी। हमारा परिवार जो कभी चार लोगों का था, अब आर्या के आने से और भी समृद्ध हो गया था। हमारे रिश्ते और मजबूत हो गए थे और हम सबने एक दूसरे के साथ होने की अहमियत को और गहराई से समझा।
जिंदगी में चाहे कितने भी उतार चढ़ाव आए हों, लेकिन हमने हमेशा एक दूसरे का साथ दिया और यही हमारी सबसे बड़ी ताकत थी। अब हमारे घर में हर दिन आर्या की हंसी और मासूमियत की आवाज गूंजती थी और हम सब उसके साथ अपनी नई नई यादें बनाते जा रहे थे। समय और आगे बढ़ता गया। आर्या अब धीरे धीरे बड़ी हो रही थी और उसकी चंचलता पूरे घर को खुशियों से भर देती थी। अर्जुन और साक्षी ने अपनी बेटी की परवरिश में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। आर्या का हर जन्मदिन बड़े धूमधाम से मनाया जाता था और घर की रौनक बस उसी के इर्द गिर्द घूमने लगी थी। माँ पापा अब अपनी उम्र के साथ थोड़ा थकने लगे थे, लेकिन आर्या के साथ समय बिताना उन्हें नई ऊर्जा देता था। इधर मेरी भी जिंदगी में कुछ खास बदलाव हो रहे थे। स्कूल में मेरा पदोन्नति हो गई थी और मुझे वरिष्ठ शिक्षक का पद मिला था। यह मेरे करियर का एक बड़ा मील का पत्थर था और घर में हर कोई मेरे लिए गर्व महसूस कर रहा था। लेकिन इन सभी उपलब्धियों के बावजूद एक खालीपन भी महसूस होने लगा था। माँ पापा अक्सर मेरी शादी की बात करते थे, लेकिन मैं हमेशा उन्हें टाल देती थी। मुझे अपनी आज़ादी और करियर से बहुत प्यार था, लेकिन कहीं ना कहीं दिल के किसी कोने में यह एहसास था कि जिंदगी के इस सफर में एक साथी की जरूरत होती है। एक दिन माँ ने मुझसे सीधे बात की। उन्होंने कहा, नेहा, अब तुम्हारी उम्र भी बढ़ रही है। अर्जुन की शादी हो गई, उसकी जिंदगी बस गई है, अब तुम्हारे बारे में भी सोचना चाहिए। हमें तुमसे कोई दबाव नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि तुम भी अपने जीवन में खुशी और साथी पाओ। माँ की बातों ने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया। मैंने खुद से सवाल किया कि क्या मैं वाकई किसी के साथ अपने जीवन को साझा करने के लिए तैयार हूँ। उसी समय अर्जुन ने भी मुझसे कहा, दीदी, मैं समझता हूँ कि आपने अपने करियर पर बहुत मेहनत की है और हमें आप पर गर्व है, लेकिन माँ सही कह रही हैं। आपको भी कोई ऐसा मिलना चाहिए जो आपके साथ जिंदगी की सारी खुशियां बांटे। अर्जुन की यह बात मेरे दिल में घर कर गई। कुछ दिनों तक मैं इस बारे में सोचती रही और फिर एक दिन मैंने फैसला किया कि अब मुझे अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। माँ पापा और अर्जुन ने मेरे लिए कुछ अच्छे रिश्ते देखना शुरू कर दिए। कुछ समय बाद एक रिश्ता आया जो मुझे और मेरे परिवार को बहुत पसंद आया। उस व्यक्ति का नाम निखिल था। वह एक बहुत ही सरल और समझदार इंसान था और उसकी सोच भी मेरी जैसी थी। हम दोनों ने कुछ मुलाकातों के बाद एक दूसरे को समझा और फिर शादी के लिए हामी भर दी। शादी की तैयारियां शुरू हो गई। घर में एक बार फिर से उत्साह और खुशी का माहौल था। अर्जुन और साक्षी मेरी शादी की हर तैयारी में पूरी तरह जुटे हुए थे और आर्या भी अपनी प्यारी शरारतों से माहौल को हल्का बनाए रखती थी।
शादी का दिन आया और मैं अपने नए जीवन की शुरुआत के लिए तैयार थी। माँ पापा की आंखों में खुशी और गर्व के आंसू थे और अर्जुन ने मुझे मंडप तक ले जाते समय कहा, दीदी आज आप अपने नए जीवन की शुरुआत कर रही हैं, लेकिन याद रखना मैं हमेशा आपके साथ हूँ, जैसे आप हमेशा मेरे साथ रही हैं। उस पल ने मुझे एहसास दिलाया कि चाहे जिंदगी कितनी भी बदल जाए, हमारे रिश्ते और प्यार की डोर कभी कमजोर नहीं होगी। निखिल और मैंने अपनी नई जिंदगी की शुरुआत की और कुछ ही समय में वह मेरे जीवन का अभिन्न हिस्सा बन गए। अब हमारी जिंदगी एक नए अध्याय में प्रवेश कर चुकी थी, जहां हर दिन नई चुनौतियां और खुशियां थी। निखिल और मेरा रिश्ता भी समय के साथ और मजबूत होता गया। हम दोनों ने मिलकर अपने परिवारों के साथ खुशी खुशी जिंदगी बितानी शुरू कर दी। अर्जुन और साक्षी की बेटी आर्या भी अब बड़ी हो गई थी और स्कूल जाने लगी थी। उसका हर दिन नए सपनों और खुशियों से भरा होता था और वह हमारी जिंदगी का उजाला बनी रहती थी। हमारे परिवार में सब कुछ सही चल रहा था और मैं दिल से महसूस कर रही थी कि जिंदगी कितनी खूबसूरत हो सकती है जब हमारे साथ प्यार, समर्थन और साथ देने वाले लोग हों। तो दोस्तों, अगर यह कहानी कैसी लगी, अगर आप अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप भी मजेदार वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो पर क्लिक करें। धन्यवाद।